भारत एक ऐसा देश जो दुनिया में ग्यान की उद्गम स्थली है, विचारकों, विद्वानों की तपो भूमे, सुश्रुत, चरक जैसे चिकित्सा विद्वानों की कर्म स्थली, जहां चिकित्सा शास्त्र सभ्यता का विशेश अंग बना और विकसित हुआ, युग खुद इस महान परंपरा का साक्षी रहा है, बदलते दौर के साथ कई बदलाव आए, बहुत कुछ बदल चुका है, चिकित्सा ख्षेत्र में क्रांतिकारी खोज, परिवर्तन और विकास हुए है, इस ख्षेत्र में हर कदम पर भारतिय चिकित्सकों ने अपना लोहा मनवाया है, दुनिया भर से इलाज के लिए आने वाले मरीजों की संख्या में लगातार इजावा हो रहा है, भारत में बहुता मेडिकल टूरिज्म इस बात का साक्षी है, न सिर्फ भारत में बलकि दुनिया के विकसित देशों में बड़े-बड़े मेडिकल संस्थानों में भारतिय चिकित्सक अपनी सेवाएं दे रहे हैं, भारत एक नई युग की तरव, कदम बढ़ा चुका है, बीते वर्षों में चिकित्सा विज्ञान ने समय की शिला पर अपने कई निशान छूड़े हैं, भारत रोबोटिक्स सर्जरी की दिशा में भी कदम बढ़ा चुका है, प्लोस्टेथ, किड्ने और यूरिनरी ब्लेडर से संबंधे टॉपरिशन रोबोटिक्स के जरिये किये जा रहे हैं, कैंसर का इलाज अत्या धुनिक ताओर तरीकों से बेहत जफल साबित हो रहा है, देश में कैंसर से मरने वालों की संख्या में तेजी से कमी आई है, भारत में बून मेरोप्रत्यरपन, बाईपास सरजरी, हार्ड और लीवर ट्रांस्प्लांट के सफल ऑपरिशन देश के दक्ष डॉक्टर्स की कारेकुशल्ता को प्रमानित करते हैं, चिकित्सा क्षित्र में भारत नए यूग की तरफ कदम बढ़ा रहा है, क्योंकि वहीं है जो एक उम्मीद है, आशा है, मानवता की असीम परिभाशा है, समाज में और स्वास्त के खित्र में है जिनका अतुलनी ये यूगदान ऐसी तवाम शक्सितों को हमारा सलाम प्रोशब जड़ में जवता है, आशा है, आशा है, आशा है आशा है, आशा है, आशा है, आशा है, क्या जाए छूगदान को हमाराज।